निशुल्क कर्ज मुक्ति मांगों को लेकर मंगलवार को दिल्ली के जंतर मंतर पर आज प्रदर्शन होना था, लेकिन अंतिम समय पर इन लोगों को परमिशन नहीं दी गई। देश भर के अलग अलग जगह से पहुँचे लोगों ने कर्ज मुक्ति की मांग को लेकर दिल्ली के प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कर्ज मुक्ति अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष शाहनवाज चौधरी ने कई गंभीर आरोप प्रशासन पर लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि पहले उन्हें जंतर मंतर पर प्रदर्शन करने की अनुमति दी गई थी, लेकिन अंतिम समय पर उन्हें प्रदर्शन नहीं करने दिया गया और उनके कई लोगों को दिल्ली पुलिस ने रात में हिरासत में ले लिया। उन्होंने कहा है कि पहले उन्हें जंतर मंतर पर प्रदर्शन करने की अनुमति दी गई थी, लेकिन अंतिम समय पर उन्हें प्रदर्शन नहीं करने दिया गया और उनके कई लोगों को दिल्ली पुलिस ने रात में हिरासत में ले लिया है। शाहनवाज चौधरी ने कहा है कि पिछले कई सालों से हम लगातार पूरे देश भर में निशुल्क कर्ज माफी की मांग को लेकर अभियान चला रहे हैं। कई बार जंतर मंतर पर रामलीला मैदान में भी प्रदर्शन कर चुके हैं और पूरे देश भर से हजारों की संख्या में हस्ताक्षर अभियान के जरिए लोगों की हस्ताक्षर भी हमें मिले हैं। दिल्ली एनसीआर से ही कल से अब तक 3000 से अधिक हस्ताक्षर हमें मिल चुके हैं। शाहनवाज चौधरी ने कहा है कि जब बड़े बड़े उद्योगपतियों का कर्ज माफ हो सकता है तो किस तूते व्यापारी और आम इंसान का सरकार कर्ज माफ क्यों नहीं कर सकती है। आंकड़े बताती है कि कर्ज के दबे तले व्यापारियों ने, आम लोगों ने, किसानों ने आत्महत्या कर ली है। आज हम लोग सुप्रीम कोर्ट के पीआईएल भी डालने जा रहे हैं और सरकार हमें प्रदर्शन नहीं करने दे रही है, हमारी आवाज को दबाना चाहती है, लेकिन आम जनता जान चुकी है और अब हम लोग रुकने वाले नहीं हैं। पूरे देश भर में आंदोलन करेंगे। उनका कहना है कि लोगों का कहना है कि जब बड़े बड़े उद्योगपतियों का कर्ज माफ किया जा सकता है तो फिर आम लोगों का कर्ज क्यों माफ नहीं किया जा सकता है। दिल्ली के अलावा कई जगहों से ऐसी खबरें सामने आई थी कि कुछ लोगों ने अपने ऊपर कर्जा होने की वजह से उसे ना चुका पाने के कारण आत्महत्या कर ली थी।
देखिए, मैं प्रशासन को मीडिया के माध्यम से ये बात बता देना चाहता हूँ, अगर वो सोचते हैं कि हमारी आवाज़ या जनता की आवाज़ को वो ऐसे दबा देंगे तो ऐसे दबाने वाले नहीं हैं या हम रुकने वाले नहीं हैं। अभी उन्होंने कल रात को 12 बजे के आसपास हमें बताया कि हमें परमिशन नहीं दी जाएगी, जबकि हमने 15-20 दिन पहले उनसे अपील की थी कि जंतर मंतर पर हमें शांतिपूर्ण काम करने दें। अभी आप हैरान होंगे जान करके पिछले दो ढाई घंटे में ही लगभग साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा लोग सिग्नेचर करके जा चुके हैं। और अभी जब मैं जंतर मंतर से आया, आप वहाँ देखिएगा लगभग हज़ार से ज़्यादा लोग सिग्नेचर कर रहे हैं। प्रशासन जगह नहीं देगा तो ऐसा नहीं है जनता भाग जाएगी, जनता जाने वाली नहीं है, देश की जनता है।
INBCN NEWS के लिए नई दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।